संत के दर्शन से संत के दर्शन से संत के दर्शन परसुप मज्यन पाना कट ही पाप कह बेद पुराना कर दो में अवादे तर्शन से कर दो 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 कर दो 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 दोड़ाए भक्ति का अंकुर पेराग्य का अंकुर ज्यान का अंकुर जब फूटता है तो पता है बिकार जो है उसे खाने की कोसिस करते हैं लेकिन कुछ दिन रखवाली बनी रहे दवा का चलता रहे तो ये जो भक्ति ये जो जो नारी है ना योती जो रो रही है नारज जी ने पूछा कि तुम कौन हो देवी तब वो देवी कहती है बाबा में भक्ति हो बोले क्यों रो रही हो बोले मेरे ज्यान और वेराग की ये दोनों पुत्र हैं ना ये बूडे हो गए हैं जरजर हो गए हैं ये मरना सन्न है इन में एक जान आ जाए ये एक ठीक हो जान तो मेरे को सुख मिले चैन मिले अच्छा लाव मैं उपाई करता हूं नारज जी ने अनेक उपवाई करे लेकिन भहिया ग्यान वेराग्य में कोई फर्क नहीं पड़ा नारज जी ने प्रार्थना करी कि हे परमात्मा मैं ऐसा क्या उपाई करूँ कि ये ग्यान वेराग्य जाग्रत हो जाए ठीक हो जाए मजबूत हो जाए बलवान हो जाए जवान हो जाए आकाश वानी होई नारज जी को कि हे नारज यदि तुम्हें ज्ञान वेराग्य को ठीक करना है तो एक काम करना पड़ेगा बोले क्या सतसंग समाचर बोले तुम्हें सतसंग का सतसंग करना पड़ेगा अब नारज जी बोले केसो सतसंग करना पड़ेगो कहां जाना पड़ेगो का करना पड़ेगो मेरी तो समझ में नहीं आ रहा है अब इसकी परिवासा जानने के लिए नारज जी अनेकों आश्रमों तीर्थों में संतों महिंतों के पास भटकते भटकते कहां पहुँचे बद्री नाथ और वहां बद्री नाथ में यह बे सनतकुमारों को अपनी बात बता रहे हैं कि महाराज ऐसे बटकते बटकते उस भक्ती के दुख से दुखी हो करके मैं यहां जल्दी जल्दी उसका उपाय डोड रहा हूं एक बात बताओं भईयाव संतके भी और सामान्य संसारी मनुष्य के भी हाथ पाओं महों आख नाख एक जैसे होता है कि अलगते विन कि नाख कोई बड़ी होते है ना शरीर एक जैस होई है बोजन पानी भी वो करते हैं पैदल भी चलते हैं तो फिर फरक क्या है जरा समझे जो केबल अपने सुख की चिंता करें अपने सुख से ही सुखी हो वो संसारी है लेकिन दूसरे के सुख की चिंता करें खुद भी सुखी हो और दूसरे को भी सुख देने की कोशिस करें वो संत हैं संसारी और संत अब एक और बचा संसारी से भी नीचे बोले कौन बोले दुष्ट एक तीसरा और होता है जो अपने सुख से सुखी हो जाए अपने सुख में ही सुख माने दूसरे ते कावत लेनो देनो नहीं गामन में कावत्य अपना काम बनता है और बाढ़ में जाओ वो संसारी है लेकिन सब सुखी हो जाए सब के जीवन में आनंद हो ऐसो जो सुच है वो संत है और दुस्ट कौन है जो दूसरे में पटक देखें दूसरे दुखी करकें और फिर बाग के उपर मौज ले हासे कि अब आया हुट पाल के नीचे अब मालिम परेगी जागी वो दुष्ट है वो राच्छस है वो दैत्य है तो नारजी दुखी तो है लेकिन किसी और के दुख से दुखी है भक्ती के दुख से दुखी है और के दुख से दुखी